हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। फ्रेंड्स, आज की हमारी ये वीडियो geyser repairing course की 25वें दिन की वीडियो है और आज के दिन हम ये जानने वाले हैं कि gas geyser में वायरिंग किस तरीके से किया जाता है और gas geyser ka wiring kaise कार्य करता है, इस विषय में आज की इस वीडियो में चर्चा की जाएगी। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक देखिएगा, आपको gas geyser के वायरिंग से संबंधित कुछ भी समस्याएं नहीं रह जाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर हमने लिखा है gas geyser की वायरिंग और यहाँ पर हमने gas geyser का संपूर्ण वायरिंग बना भी दिया है। यही सर्किट बॉक्स होता है जो कि gas geyser की संपूर्ण वायरिंग में अपना महत्वपूर्ण योगदान देता है और इसी के तहत जो है कि gas geyser का संपूर्ण कार्य किया जाता है। इस सर्किट बॉक्स के ऊपर के तरफ यदि आप देखेंगे तो तीन केबल वायर दिखते हैं, जहां पर तीन लीड भी दिख रहा है ऊपर के तरफ। और यहां पर ऊपर के तरफ देखेंगे तो एल शेप में, एल शेप के आकार का जो है, एल आकार का तार दिख रहा है। यहाँ से ऐसे एक जो है कि लोहे का वायर होता है, लोहे के वायर के जैसा इसमें आकृति बनी होती है। और यह जो है दो को देखिएगा तो एक समान लंबाई के रहेंगे, लेकिन तीसरा थोड़ा सा अधिक लंबा रहता है। तो जो दो एक समान लंबाई के होते हैं उनको लाइटर बोला जाता है। और यह जो है जैसे ही सर्किट बॉक्स में लाइट आती है वह लाइटर ऑन हो जाते हैं। ऑन होने का मतलब उसमें से एक अजीब ढंग का आवाज़ आता है और वह जो है स्पार्क करने लग जाते हैं। और स्पार्क करते ही यहाँ पर जो है ये बर्नर है, बर्नर के अंदर आ, गैस आता है, एलपीजी गैस, और वह एलपीजी गैस इनके स्पार्किंग के वजह से वह फ्लेम में बदल जाता है, मतलब आग वहाँ पर जल जाती है। और जैसे ही आग जलता है तुरंत उस आग को सेंस कर लेता है यह वाला सेंसर, और यह सेंसर उस आग से गर्म हो जाता है और गर्म होकर के इस सर्किट बॉक्स को यह सूचना देता है कि बर्नर में आग लग चुका है। और जैसे ही आग लग चुका है तो तुरंत इस लाइटर का जो सप्लाई होता है सर्किट बॉक्स के तरफ से काट दिया जाता है, मतलब लाइटर उस समय ऑफ हो जाते हैं जैसे ही बर्नर जल जाता है तब। तो उम्मीद है कि आपको ये तीन वायरों का ऊपर के तरफ जो लगे हुए हैं उनका सारा कनेक्शन समझ में आ गया होगा, ये किस तरीके से कार्य करते हैं। नीचे के तरफ यदि हम देखें तो सर्किट बॉक्स से बहुत सारे वायर देखने को मिल रहे हैं, लेकिन इसमें से कोई भी ऐसा तार नहीं है जो कि एक्स्ट्रा दिया हुआ है। सभी का कुछ ना कुछ वर्क होता है, कहीं ना कहीं इनका कुछ ना कुछ काम है, तभी जा कर के इतने सारे वायर इसमें दिए गए हैं।
सबसे पहले हम इन दो वायर के बारे में बात करें तो इन दोनों तारों पर थिम्बल लगा रहता है और एक तार रेड कलर का होता है और एक जो होता है ब्लैक कलर का होता है। तो जो रेड है मतलब लाल रंग का है उसको प्लस पर और जो काला है उसको माइनस पर बैटरी बॉक्स के साथ जोड़ दिया जाता है। और यह मेन वायर होता है, यहीं से जो है कि तीन वोल्ट की सप्लाई इस सर्किट बॉक्स को जाती है। अब यहाँ पर उसके बाद आप देखेंगे तो तीन तार आया हुआ है और इन सभी वायरों को, जैसे ये दो तार, फिर तीन तार, फिर दो, फिर दो, दो, ऐसे करके जो भी वायर आए हुए हैं इन सभी वायरों को अलग अलग करके रखा जाता है। और आप जो है सर्किट बॉक्स को देख करके आप समझ सकते हैं कि यह वायर अलग है, ये वाला वायर अलग है, ये अलग है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप देख कर सर्किट बॉक्स को देख करके आसानी से समझ सकते हैं। यहाँ पर तीन वायर आया हुआ है और इन तीनों वायरों का यहाँ पर कनेक्टर होता है और जैक होता है, मतलब दोनों को आपस में कनेक्ट करा दिया जाता है। रिले का जो कुछ वायर आता है इधर के तरफ कनेक्टर और उधर के तरफ जैक, दोनों को आपस में कनेक्ट करा देंगे। रिले का कनेक्शन हमारे सर्किट बॉक्स से हो जाता है। रिले का कार्य आपको पता है कि जो गैस होता है, जो एलपीजी गैस है, उसको इस बर्नर के पास जाने से रोकना या फिर उसको जाने देना, मतलब यहाँ से रास्ते को, गैस के रास्ते को खोलना या फिर बंद करना होता है। जैसे ही सर्किट बॉक्स में लाइट आती है, रिले को सप्लाई जैसे ही मिलता है, रिले जो है अपने इस इस वाले वाल्व को ऊपर के तरफ खींच लेता है, जिससे रास्ता खुल जाता है और गैस जो है पहुंच जाता है बर्नर के पास। और बर्नर के पास पहुंचता है तो पहले ही से लाइटर जो है स्पार्क करते रहते हैं और गैस के पहुंचते ही स्पार्किंग के वजह से गैस जो है फ्लेम में बदल जाता है, मतलब आग जल जाता है वहाँ पर। तो इस तरीके से रिले का कनेक्शन आप इस तरह आसानी से समझ गए होंगे। उसके बाद ये होता है थर्मोस्टेट स्विच। थर्मोस्टेट स्विच कहाँ पर होता है? तो जो गर्म पानी का पाइप होता है उसी पाइप के साथ एक स्विच कसा गया होता है, जिस स्विच को थर्मोस्टेट स्विच कहा जाता है। इस स्विच का कार्य क्या होता है? यदि पानी आवश्यकता से अधिक गर्म हो जाता है, मतलब 75 डिग्री सेंटीग्रेड या 80 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान के आसपास पानी गर्म होता है, तो यह जो थर्मोस्टेट स्विच है ऑफ हो जाता है। ऑफ होते ही होता क्या है कि यह जो रिले है, रिले को सप्लाई मिलना बंद हो जाता है। मतलब इसके ऑफ होते ही सर्किट बॉक्स के अंदर जो सप्लाई पहुंच रही होती है वह सप्लाई इस थर्मोस्टेट के द्वारा कट कर दी जाती है, मतलब यह ख़त्म हो जाता है सप्लाई, जिससे कि रिले बंद हो जाता है। और रिले के ऑफ होते ही गैस का रास्ता बंद होता है। गैस के रास्ता बंद होने पर ये जो बर्नर है, जहाँ पर ये लाइटर लगे हुए हैं, जहाँ से आग निकल रहा है, अब बर्नर के अंदर गैस पहुंचेगा नहीं, और जब गैस पहुंचेगा नहीं तो वहाँ पर आग नहीं जलेगी, जिससे कि पानी का गर्म होना बंद हो जाएगा। कब? जब ये थर्मोस्टेट स्विच जो है ज़रूरत से ज़्यादा पानी के गर्म होने पर सेंस करता है और ऑफ होता है तब। उसके बाद इसके बगल में है एक मैग्नेट सेंसर स्विच। यह स्विच कहाँ पर लगा होता है? तो जो इनलेट वाटर होता है, मतलब जहाँ से ठंडा पानी प्रवेश करता है gas geyser के अंदर, उस gas geyser के ठंडे वाले पानी के पाइप पर यह मैग्नेट सेंसर स्विच को कसा गया होता है। और यह सेंसर स्विच कैसे काम करता है, तो इसके पास एक मैग्नेट आता है। जैसे ही पानी को खोला जाता है तो पाइप के अंदर एक गोल मैग्नेट होता है और वह मैग्नेट इस स्विच के पास पहुंच जाता है और जैसे इस स्विच के पास वह मैग्नेट पहुंचता है यह स्विच ऑन होता है और ऑन हो करके तुरंत इसमें सप्लाई भेज देता है सर्किट बॉक्स में, और वह सर्किट बॉक्स सप्लाई पाते ही तुरंत रिले को ऑन करता है और तुरंत लाइटर को भी जला देता है। मतलब सर्किट बॉक्स को जैसे ही सप्लाई मिलता है तुरंत रिले को ऑन करेगा और उसके साथ ही साथ लाइटर भी ऑन हो जाते हैं। रिले और लाइटर के ऑन होते ही यहाँ पर फ्लेम जलता है और फ्लेम जलते ही जो है इन लाइटरों को ऑफ करने का काम यहाँ पर एक सेंसर करता है और यह सेंसर के वजह से ये लाइटर जो होते हैं ऑफ हो जाते हैं। तो यह मैग्नेट सेंसर इस तरीके से कुछ काम करता है और इनका भी कनेक्टर होता है, यहाँ पर दो वायर जा करके वापस में जुड़ जाते हैं। एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ तक हम पहुँच गए, लेकिन इसमें एक बात को ध्यान रखना है कि इस दो तार जो आया हुआ है इसमें भी थिम्बल रहता है और इधर जो बैटरी बॉक्स के लिए दो तार आया हुआ है उसमें भी थिम्बल रहता है। तो यह कैसे कंफर्म किया जाए कि जो दो थिम्बल वाले वायर है एक थर्मोस्टेट के लिए है और एक बैटरी बॉक्स के लिए है। तो बैटरी बॉक्स के लिए जो थिम्बल वाले वायर होते हैं उसमें लाल और काला वायर होता है, मतलब दो रंग के तार होते हैं। लेकिन जो थर्मोस्टेट के लिए आता है वायर थिम्बल वाला, वह केवल एक ही रंग का होता है। उसके बाद जो है कि आप समझ जाएंगे कि एक ही कलर का है तो थर्मोस्टेट में उसको लगाना है। उसके बाद मैग्नेट सेंसर के बारे में आपको पता चल ही गया। उसके बाद हम इधर के तरफ बात करते हैं ऑन ऑफ स्विच के बारे में। ऑन ऑफ स्विच जो होता है यह एक महत्वपूर्ण स्विच है, मेन स्विच इसको कह लीजिए। इस स्विच को ऑन करने के बाद ही हमारा मैग्नेट सेंसर स्विच काम करता है, नहीं तो ये ऑफ रहेगा तो भले ही इसके पास आप मैग्नेट लेकर के चले आए, यह ऑन हो जाने के बाद भी हमारे सर्किट बॉक्स के अंदर लाइट नहीं पहुंच पाएगी तब जब तक कि यह स्विच ऑन नहीं होता है। इस स्विच को ऑन रखने से इधर से लाइट पहले से मतलब ये ऑन रहेगा तो यहाँ तक आ करके लाइट रुक जाती है और ये जैसे ही ऑन होता है तुरंत सर्किट बॉक्स में लाइट पहुँच जाती है और सर्किट बॉक्स में लाइट पहुँचते ही रिले ऑन होता है और लाइटर ऑन होता है जिससे फ्लेम जल जाता है। तो बहुत से ऐसे gas geyser आपको देखने को मिलेंगे जहां पर यह ऑन और ऑफ स्विच नहीं होता है, मतलब ये वाला स्विच वहां से गायब होता है, होता ही नहीं है। और बहुत से ऐसे मतलब geyser रहेंगे जिसके अंदर ये लगा रहता है। तो जिसमें लगा रहेगा इसको ऑन करने के बाद ही यदि आप पानी खोलते हैं तो पानी के खोलते ही यह मतलब पानी ओपन होते ही इधर के तरफ लाइटर जलेगा और आग जो है कि जलता है। नहीं तो यदि यह ऑफ रहेगा और आप पानी खोल देते हैं, ठंडा पानी अंदर जाता है तो ठंडा ही पानी वापस बाहर के तरफ आएगा, क्योंकि हमारा जो सर्किट बॉक्स है ये ऑपरेट नहीं होगा, ऑन नहीं होगा। जब सर्किट बॉक्स ऑन नहीं होगा तो रिले वगैरह ऑन नहीं होता है। उसके बाद यहाँ पर इंडिकेटर देख सकते हैं, इंडिकेटर में दो तार लगा हुआ है। यह इंडिकेटर यह संकेत करता है कि हमारा जो सर्किट बॉक्स है ऑन है या ऑफ है, तो इसको देख करके आप बता सकते हैं। और यह इंडिकेटर इस सर्किट बॉक्स के साथ ही आता है। और उसके साथ सबसे लास्ट में हम देखें तो यहाँ पर एक अर्थ वायर है और अर्थ वायर बहुत ही जो है महत्वपूर्ण वायर होता है। यदि आप इस वायर को छोड़ देते हैं तो हमारा सर्किट बॉक्स मतलब geyser ऑन होगा, लेकिन 10-15 सेकंड के बाद अपने आप ही ऑफ हो जाता है। इसी वजह से इस अर्थ वायर को कहीं ना कहीं कैबिनेट के बॉडी पर, मतलब कि जो gas geyser का बॉडी होता है उस पर कहीं ना कहीं इसको कसना होता है। तो एक स्थान होता है रिले के अगल-बगल में ही एक स्थान रहेगा जहां पर इस अर्थ वायर को कस दिया जाता है, जिससे कि ये कनेक्शन पूरी तरह से कंप्लीट हो जाता है। तो उम्मीद है कि आपको ये सब पूरा जितना कनेक्शन था वो सब कुछ आपको समझ में आया होगा। यदि आपका कोई सवाल है तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना सवाल पूछ सकते हैं। यदि आप हमको कोई सुझाव देना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव लिख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।